आप देख रहे हैं anti corruption india news, भ्रष्टाचार और जुर्म के खिलाफ हर पल आपके साथ।
Narendra Modi ji united entire India to show gratitude.
Pool में 20 से 25 हजार एक्स्ट्रा डॉक्टर्स आ जाएंगे इसके माध्यम से।
मंत्री जी से भी मिलने के लिए कोशिश किए तो कोई भी मीटिंग के लिए भी they are not giving permission.
Court में एक्चुअली दो केसेस फाइल हो चुके हैं। एक केसेस आपको 4 मई की है, उसमें एक पीआईएल लगा है और एक जिसकी डायरी नंबर भी मिल चुकी है और वो वेबसाइट पे दिए हुए हैं और वो शायद हो सकती है कि मंडे को हियरिंग होने के संभावना है।
हमें भी ऐसा ही लग रहा है कि हमसे मंत्री मिलना नहीं चाह रहे हैं। माननीय
You could all hear these Thali Bajao noise. This is exactly what happened about 2 years back when Honorable PM Shri Narendra Modi ji united entire India to show gratitude and solidarity with the medical fraternity. Now, exactly almost after 2 years, these medical fraternity are here at Jantar Mantar, uh, requesting the Honorable PM in the same manner to postpone NEET PG for
नमस्कार, मैं Montu Raja anti corruption India से स्वागत है आपका। इस समय हम दिल्ली के जंतर मंतर पर मौजूद हैं और मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं तमाम जो हैं ये एमबीबीएस डॉक्टर्स हैं। आप देखेंगे इसके पीछे जो बैनर है federation of all India medical association और all India medical student association जो है इसमें अपना धरना दे रही है। बेसिकली आपको बता दें जो धरना है ये नीट पीजी 2022 जो है इसका जो एग्ज़ाम होना है उसको पोस्टपोन कराने की मांग है। तो तमाम जो यहाँ पे डॉक्टर्स बैठे हैं उनसे हम बात करेंगे और उनसे जानकारी लेंगे कि वो जो ये धरना दे रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं, उनकी क्या मांगे हैं। सर, क्या नाम है आपका?
डॉक्टर रोहन कृष्णन।
जो ये आप लोग धरना दे रहे हैं, नीट पीजी का जो एग्ज़ाम है उसको बढ़वाना है आप लोगों को, तो क्या मुश्किल है, क्यों बढ़वाना चाहते हैं, संक्षेप में बताएं।
नीट पीजी से एमडीएमएस की परीक्षा है जिससे हर साल एंट्रेंस एग्जाम होता है सभी मेडिकल कॉलेजेस के लिए। पिछले साल जो 2021 बैच का जो पूरा नीट पीजी का जो व्यवस्था होता है जिसमें एडमिशन की प्रक्रिया होती है वो अभी तक पूरी नहीं हुई है और मार्च में यह प्रक्रिया पूरी हो जानी थी, लेकिन मार्च में यह प्रक्रिया क-, किसी कारणवश पूरी ना हो सकी। स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस प्रक्रिया के पूरी ना होने के वजह से मार्च में इसी नीट पीजी 2022 की एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया और कहा कि हम मई में ये एग्ज़ाम कराएंगे क्योंकि हमारा अभी ये काउंसलिंग प्रोसेस, एडमिशन प्रोसेस पिछले साल का ही पूरा नहीं हुआ है।
आज 22 21 मई को नीट पीजी 2022 का एग्ज़ाम है और आज भी हाल सिर्फ वहीं का वहीं है। सात बार स्वास्थ्य मंत्रालय ने जो कि काउंसलिंग की जो डेट्स होते हैं उसको चेंज कर दिया है और अभी भी पिछले साल का एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। ऐसे में बच्चों को बड़ा असमंजस है कि वो पिछले साल के काउंसलिंग प्रोसेस के लिए किसी अन्य स्टेट में जहाँ पर उसका जाना है, कॉलेज में रिपोर्ट करना है, वहाँ पर जाएं या आने वाले एग्ज़ाम के लिए की तैयारी करें। क्योंकि यहाँ पर क्या क्या होता है कि यदि आप काउंसलिंग में पार्ट ले रहे हैं, एडमिशन प्रोसेस में पार्ट ले रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सीट गारंटी है। आप अपने आवेदन देते हैं, वो आवेदन स्वीकृत हो सकती है और स्वीकृत ना भी हो सकती है, लेकिन उसके लिए ही आपको उस क्षेत्र में जाना पड़ता है, उस शहर में जाना पड़ता है, अलग जगहों पे जाना पड़ता है। तो मैं आपको ये याद दिलाना चाहता हूँ कि जो मेडिसिन मेडिकल की पढ़ाई होती है, जो पोस्ट ग्रेजुएट एग्ज़ाम होता है, उसमें डॉक्टरी के 19 सब्जेक्ट एमबीबीएस के आते हैं, जो कि बहुत ही कठिन है, बहुत ही विकार उत्पन्न करने वाले हैं और इसी से परेशान होते हैं। इसकी पूरी तैयारी करने के लिए बच्चों को साल भर लग जाता है और सिर्फ इसका रिवीजन यदि वो अपने सिलेबस को दोबारा रिवाइज करना चाहें तो उसमें भी इन्हें डेढ़ से दो महीना कम से कम लगेगा, उससे कम किसी को भी नहीं लग सकता। ये कोई भी एक्सपर्ट इस बात की जानकारी आपको दे सकता है।
तो कितना आप चाह रहे हैं कि ये आगे कितना बढ़वाना चाह रहे हैं इसको?
मई से जुलाई, 21 मई ये पहले ही है, हम जुलाई का कोई भी डेट एक्सेप्ट करने को तैयार हैं। हम इसे सिर्फ आठ से दस हफ्ते को बढ़ाना चाह रहे हैं, जिससे कि हमारे को कोई दिक्कत नहीं होगी, ना ही स्वास्थ्य व्यवस्था में हिंदुस्तान के किसी भी तरह से कोई डॉक्टरों की कमी होगी। इनफैक्ट यदि हम इसको बढ़ाएंगे तो हमारे कई इनएलिजिबल इंटर्न्स हैं, कोई कई ऐसे जूनियर डॉक्टर हैं जो अभी एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल नहीं है, शायद वो भी एलिजिबल हो जाएं, तो इससे उनको भी फ़ायदा होगा और टोटल पूल में 20 से पच्चीस हज़ार एक्स्ट्रा डॉक्टर्स आ जाएंगे इसके माध्यम से।
कितने डॉक्टर्स इफेक्टेड हो रहे हैं, मतलब ये जो आप बता रहे हैं अगर पोस्टपोन नहीं होता है या सरकार नहीं सुनती है, कितने लोग इसकी चपेट में आ रहे हैं?
हमने इसके लिए ऑनलाइन पोल्स कराए हैं, ट्विटर पे स्टॉर्म कराया है, जिसमें डेढ़ लाख लोगों ने इसका ओपिनियन दिया है, ट्विटर स्टॉर्म पे भाग लिया है। तो आप ये सोच सकते हैं कि इस एग्ज़ाम में एक लाख नब्बे हज़ार लोग बैठते हैं, डेढ़ लाख लोग यदि पोस्टपोन चाहते हैं, और हमने एक पोल भी कराया फाइमा डॉक्टर्स एसोसिएशन ने, जिसमें पचासी परसेंट जो डॉक्टर्स थे उन्होंने ये वोट किया, जो नीट पीजी एस्पिरेंट्स थे वो डॉक्टर जिनको एग्ज़ाम देना है उन्होंने वोट किया कि उन्हें बहुत कठिनाई हो रही है, इसे कुछ दो हफ्ते दो महीने के लिए बढ़ाया जाए। तब जा कर के हमने इस आंदोलन को और तीव्र गति में लाए हैं। तो इसके पचासी प्रतिशत जो कि जनता है, जो कि एग्ज़ाम देने वाले हैं, वो अफेक्ट हो रहे हैं। ये सारे डॉक्टर्स हैं, इनकी डिमांड्स पूरी होनी चाहिए।
तो एक चीज़ ये बताइए, क्या जो स्वास्थ्य मंत्रालय है या स्वास्थ्य मंत्री हैं, क्या आपने उनसे कांटेक्ट किया है या अपनी परेशानी उनको बताई है या आप उनसे मिल पाए हैं?
हमने विभिन्न सोर्सेज से स्वास्थ्य मंत्री को कांटेक्ट किया है, हमने उन्हें पत्र भी लिखा है और स्वास्थ्य मंत्री से हम हमें समय भी मिलने वाला था, लेकिन किसी कारणवश उन्होंने समय नहीं दिया। हमारे कई एस्पिरेंट्स डॉक्टर्स जो ऐसे थे जो स्वास्थ्य मंत्री के घर पे भी गए और स्वास्थ्य मंत्री के आवास पे ऑफिस पे भी गए, लेकिन उनसे मिलने को स्वास्थ्य मंत्री ने मना कर दिया। तो हम आशा करते हैं कि वो एक एक्सप्लेनेशन देंगे कि वो इन बच्चों की और इन डॉक्टर्स की जिन पर आज से एक ही साल पहले फूल बरसाए जा रहे थे, उन्हें पाँच मिनट ना सही दो मिनट भी समय देने से क्यों इनकार किया। ऐसी क्या ज़रूरत आ पड़ी थी कि उनके पास हमारे लिए, इन्हीं डॉक्टर्स के लिए दो मिनट नहीं बचे जिन्होंने अपने प्राण न्यौछावर किए थे कोरोना की लड़ाई में।
क्योंकि ट्विटर पे जो दिख रहा है कि ट्विटर पे ये काफ़ी ट्रेंड चला आप लोगों का, तो आप ये बताएं जो ट्विटर पे ट्रेंड चल रहा था और अपनी आप लोग समस्याएं रख रहे थे, ट्विटर के ट्रेंड के बाद भी जो है वो कैसे देखते हैं आप? ट्विटर ट्रेंड के बाद भी मंत्री नहीं मिल रहे हैं और जो आप लोग हैं अपनी बात मंत्री तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, तो कैसे आगे की रणनीति अपनाएंगे?
हमें पहले मेरा डॉक्टर दिनेश, मेरा नाम डॉक्टर दिनेश है।
नाम बताएं अपना।
हमें पूरा कोशिश किया कि हमने सारे पीएमओ पे मेमोरेंडम भी दिए थे ताकि एटलीस्ट हमको वहाँ से कुछ अपॉइंटमेंट मिल सकता है। तो मंत्री जी से भी मिलने के लिए कोशिश किए तो कोई भी मीटिंग के लिए भी they are not giving permission. तो हमें बाद में तो क्या है हमारे पास रास्ते, बस सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ही है। तो सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर दिए थे, तो अब बाकी देखना है सुप्रीम कोर्ट हमको जस्टिस करेगा। एंड हम उम्मीद है।
क्या क्या ये जो स्वास्थ्य मंत्रालय है इसमें किसी अधिकारी से आप लोगों की मुलाकात हुई है या मीटिंग हुई है, कोई आश्वासन मिला हो सरकार की तरफ से?
हाँ, हमने हेल्थ सेक्रेटरी से मिला है, बस दो मिनट का अपॉइंटमेंट मिला था, शाम आठ बजे को हम मिला है। सारे डॉक्यूमेंट जो भी है 115 पेजेस है उसमें, सारे मिनिस्टर सारे हमारे जो भी लिखा है, आ, हमारी तरफ से पंद्रह हज़ार डिजिटल सिग्नेचर्स भी कलेक्ट करके उनके सामने हम रख दिया। तो उन्हें बोला कि मिनिस्टर साहब से मैंने बात कर लेंगे और जो भी रास्ता निकलता है हम पूरा स्टूडेंट्स की तरफ हम सपोर्ट कर लेंगे। तो उन्हें ये बात बताया। तो उसके बाद हमने बस पूछा कि मिनिस्टर साहब से बस दो मिनट का अपॉइंटमेंट दे, क्योंकि हमें उतना उम्मीद है कि मिनिस्टर साहब ने हमको सपोर्ट ज़रूर करेगा, लेकिन हमको अपॉइंटमेंट भी नहीं मिल रहा है। हमें हम सारे रास्ते ढूंढ लिए तो भी अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा था। तो हम क्या करना है, अब प्रोटेस्ट ही कर।
तो आपको क्या लगता है कि मतलब ये आप लोग सुप्रीम कोर्ट का सोच रहे हैं कि अब आखिरी जो आ, मदद है वो सुप्रीम कोर्ट से आप लोगों को राहत मिल सकती है, और जैसे कि बताया डॉक्टर ने कि आप लोग मंत्री से मिलने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन नहीं मिला जा रहा है, तो आपको क्या लगता है इसके पीछे कारण क्या है? क्या मंत्री तक बात नहीं पहुंच पा रही है या फिर मंत्री आपसे मिलना नहीं चाहते?
देखिए, हम लोग अपने तर्क से तरफ जी, मेरा नाम डॉक्टर विभू आनंद है, मैं आरएमएल हॉस्पिटल से हूँ।
नाम बताएं अपना।
अ, मैं अ, यही ब- कहना चाहूँगा इस मैटर पे कि हम लोग अपने तरफ से पूरी तरह से चाहे जो भी स- अ, तरी, अ, पत्र लिखकर हो या फिर अ, सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल का भी अ, लागू लगाया गया है, तो मतलब हर तरह से हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि किस, किसी तरह सरकार हमारे बातों पर ध्यान दे।
और जब ज़रूरत के समय पे हम लोग आगे आते हैं तो आज हमें ज़रूरत है तो उसके लिए सरकार और न्याय व्यवस्था क्यों नहीं आ रही है। हमारी बस यही मांग है कि हमारी बातों को सुने, हमारी बातों को समझें और जल्द से जल्द हो सके तो इस बात पे फैसला करें, ताकि हमें भी एक जो मनोस्थिति है जिससे हम लोग गुजरते हैं उससे हम लोग को एक आराम मिले और हम लोग इस इस चीज़ में अपने आप को एक सही दिशा में आगे बढ़ पाएँ। और साथ में सरकार और न्याय व्यवस्था से पूरा भरोसा है कि वो हमारी बातें सुनेंगे और जल्द से जल्द फैसला करेंगे।
तो जो सुप्रीम कोर्ट का कहा जा रहा है कि अगर सुनवाई नहीं होती है, आप लोगों की बात नहीं सुनी जाती है, तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। तो कैसे देखते हैं सुप्रीम कोर्ट में क्या आप लोग करने जा रहे हैं या कुछ किया है अभी तक?
सुप्रीम कोर्ट में एक्चुअली दो केसेस फाइल हो चुके हैं। एक केसेस आपको चार मई की है, उसमें एक पीआईएल लगा है और एक जिसकी डायरी नंबर भी मिल चुकी है और वो वेबसाइट पे दिए हुए हैं और वो शायद हो सकती है कि मंडे को हियरिंग होने की संभावना है। तो हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं उस फैसले का भी और उससे न्याय व्यवस्था से पहले हमें सरकार पर भरोसा है कि वो जल्द से जल्द इस फैसले पर आएगी कि हमें जो हमारी मांगे हैं वो पूरी होंगी।
क्योंकि जो सोशल मीडिया की बात करें या ट्विटर की बात करें तो काफ़ी कुछ ट्विटर के ऊपर चला, मंत्री के जो ऑफिशियल्स हैं उनसे मुलाकात हुई, सुप्रीम कोर्ट में भी मैटर चल गया है और आज जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने कॉल किया था धरना, जिसका ये धरना प्रदर्शन दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, एक चीज़ और जानना चाहेंगे, ये जो आपने धरना दे रहे हैं इसका आगे का क्या रहेगा? आज आप लोग पहली बार धरने पे बैठे हैं यहाँ पे, अभी तक ऑनलाइन थे आप लोग सोशल मीडिया पे, तो ये धरना होने के बाद आप लोग कैसे देखते हैं इसको कि नेक्स्ट क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट में भी आप लोगों ने अपनी अपील की है, तमाम चीज़ें करी हैं, अब ये धरने को किस रूप में लेके जाएंगे?
देखिए, ये आवश्यक है कि हमने आज भी जो धरना दिया इसको हमने रविवार के दिन दिया, समय भी ऐसा रखा और कोई भी इमरजेंसी सेवा या किसी भी तरह को हमने ठप नहीं किया है। हमारा हमेशा से यही कोशिश रहता है कि सरकार हमारी बात ऐसे ही सुन ले। हम लोग बहुत अलग समुदाय के लोग हैं, हम लोगों को राजनीति से बिल्कुल समझ नहीं आती, हम लोग पढ़ने लिखने वाले लोग हैं और हमें धरना देना भी नहीं आता है। तो हम यही आह्वान करेंगे सरकार से कि हमारी बात को सुने और इस मुद्दे को ख़त्म करें, अन्यथा हमें अपने आंदोलन को और तेज़ करना ही पड़ेगा क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा।
क्योंकि सोशल मीडिया पे देखा, अभी मैं आपके पीछे देख रहा हूँ दो एसोसिएशंस आपको सपोर्ट कर रही हैं, क्या कोई राजनेता या कोई और एसोसिएशंस आप लोगों की मदद के लिए आगे आ रही हैं?
कम से कम नहीं भी तो 20 से 25 एमपीज़ ने इस मुद्दे को लेकर के लेटर लिखा है और ना सिर्फ ऑपोजिशन पार्टी के एमपीज़ ने, यहाँ तक कि रूलिंग पार्टी के एमपीज़ ने भी इस इसको लेकर के स्वास्थ्य मंत्री को लेटर लिखा है। ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है और इससे करने से किसी को कोई हानि नहीं है। तो इस बात की ध्यान में रखते हुए सरकार को सख्त से सख्त कुछ डिसीजन लेना चाहिए और इसे तुरंत बच्चों को रिलीफ देना चाहिए।
ये सवाल मैंने पीछे ही पूछा था, आपसे दोबारा मैं पूछना चाहूँगा कि जो मंत्री साहब हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने अब तक समय नहीं दिया है। ऑफिशियल से आप लोगों ने कहा कि आप मिले हैं, इतना सब कुछ होने के बाद एक ट्रेंड चला आप लोगों का, ट्विटर पे आप लोग छाए हुए थे जो आप पोस्टपोन करवाना चाह रहे हैं एग्जाम, उसके बाद भी मंत्री नहीं टाइम दे पा रहे हैं। इसको आप देखते कैसे हैं? मंत्री के पास समय नहीं है, मंत्री तक बात नहीं पहुंच पा रही है, क्योंकि मॉनिटर तो हर चीज़ होती है, उसके बाद भी मंत्री क्यों नहीं मिल रहे हैं?
देखिए, बड़े बुजुर्ग कहते थे कि यदि कोई आपसे लगातार ना मिले तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो समय नहीं है, उसका मतलब ये है कि वो मिलना नहीं चाहते हैं। तो हमें भी ऐसा ही लग रहा है कि हमसे मंत्री मिलना नहीं चाह रहे हैं। माननीय मंत्री से हमारी आवेदन है, निवेदन है, भावपूर्ण हमारे भावों को समझें वो और हमें मिलने का समय दें और हमारी बातों को सुनें। एक बार वो इनके जो डिमांड्स हैं नीट पीजी एस्पिरेंट्स के, उसके जेन्युइननेस को अगर समझ जाएंगे तो कभी भी इसको वो चैलेंज नहीं करेंगे, वो इसको तुरंत एक्सेप्ट कर लेंगे। क्योंकि आप यदि कोई भी कोई भी इंसान जो कि अपने सही माइंड में रहेगा और वो इस बात को समझेगा कि ये क्या कहना चाह रहे हैं और क्यों कहना चाह रहे हैं, तो इसको दो, दो, दो महीने दो महीने के लिए तुरंत पोस्टपोन कर देगा।
तो जैसा कि आपने देखा कि तमाम जो ये डॉक्टर्स हैं, corona warriors हैं, सरकार से गुहार लगा रहे हैं, मंत्री से कई बार मिलने का प्रयास किया है, ऑफिशियल से भले ही इनकी मीटिंग हुई हो और आश्वासन दिया गया हो, लेकिन अभी तक जो है इनको कोई भी आ, जो कह सकते हैं राहत वो नज़र नहीं आ रही है। क्या है आपकी राय? कमेंट द्वारा अपने विचार हमसे आप साझा कर सकते हैं। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।